इस वीडियो में हम लोग रॉबर्ट ब्राउनिंग की पोएम meeting at night को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे और सिंपल लैंग्वेज में उसका मतलब समझेंगे। साथ ही साथ हम लोग इस वीडियो में इस पोएम के इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स को भी नोट करेंगे। हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel. My name is Mohammad Kamran. तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। Robert Browning 1812 to 1889 was an English poet and playwright from the 19th century. Robert Browning की पैदाइश 1812 में और उनकी मौत अठारह में हुई। वो 19वीं सदी के एक इंग्लिश पोएट और ड्रामा निगार थे। Browning's major works include The Last Ride Together, My Last Duchess, Fra Lippo Lippi. The Last Ride Together, My Last Duchess और फ्रा लिपो लिपी ये सब ब्राउनिंग के मशहूर काम हैं। The Pied Piper of Hamelin is a famous children's verse written by him. The Pied Piper of Hamelin उनके ज़रिया लिखी गई एक बच्चों की मशहूर नज्म है, कविता है। In the poem, the poet describes a journey that ends in a secret meeting between lovers. इस पोएम में पोएट एक सफ़र को बयान करते हैं जो दो लवर्स की खुफिया मुलाकात पे ख़त्म होती है। The poet describes the journey and the meeting in detail. इस पोएम में पोएट सफ़र को और लवर्स की मुलाकात को तफसील से बयान करते हैं। The poem concludes with the delighted meeting of the lovers by a farm near the sea beach. समुद्री साहिल के नज़दीक एक फार्म हाउस में लवर और उसकी बिलवेड की खुशनुमा मुलाकात पे ये नज़्म, ये कविता ख़त्म होती है। इस पोएम में कहीं ना कहीं रॉबर्ट ब्राउनिंग की रियल लाइफ की झलक दिखाई देती है। रॉबर्ट ब्राउनिंग एलिजाबेथ बैरेट से प्यार करते थे, जिनसे आगे चल के उनकी शादी हो गई। एलिजाबेथ बैरेट भी एक इंग्लिश पोएट थी। शुरू शुरू में एलिजाबेथ के फादर इस रिश्ते के लिए राज़ी नहीं थे, जिसकी वजह से ब्राउनिंग को अपनी गर्लफ्रेंड से छुप छुप के मिलना पड़ता था। कहीं ना कहीं उसी तरह की एक मुलाकात के ऊपर रॉबर्ट ब्राउनिंग ने इस पोएम को लिखा है। Okay, now let's do the line by line analysis of the poem. ये एक टू स्टेंजा पोएम है। हर स्टेंजा में छः लाइंस हैं। पोएम का फर्स्ट स्टेंजा पढ़ते हैं। The grey sea and the long black land. Poem का स्पीकर अपने सफ़र को बयान कर रहा है, वो लैंडस्केप के बारे में बता रहा है। ब्राउन समंदर, भूरा समंदर और लंबी काली ज़मीन। स्पीकर के सफ़र की शुरुआत समंदर से होती है। चूँकि ये रात का सफ़र है इसलिए समंदर ब्राउन दिख रहा है, भूरा दिख रहा है और अंधेरा होने की वजह से आसपास की ज़मीनें काली नज़र आ रही हैं।
पोएम के इस फर्स्ट लाइन में ब्राउनिंग ने एलिटरेशन का यूज़ किया है। एलिटरेशन एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें ग्रुप ऑफ वर्ड्स में सेम कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होता है। इस लाइन में लॉन्ग, ब्लैक और लैंड में एल साउंड रिपीट हो रहा है। And the yellow half moon large and low. समंदर और ज़मीन के बारे में बताने के बाद अब स्पीकर चांद के बारे में बता रहा है। पीला बड़ा सा आधा चांद है जो नीचा दिखाई दे रहा है, यानी उसकी हाइट कम लग रही है। इस लाइन में भी एलिटरेशन फिगर ऑफ स्पीच का पोएट ने यूज़ किया है। लार्ज और लो में एल की आवाज़ रिपीट हो रही है। And the startled little waves that leap, और छोटी छोटी अचंभित हैरान समंदर की लहरें जो उछल रही हैं। अचानक स्पीकर के समंदर में आ जाने की वजह से समंदर की लहरों की नींद ख़राब हो गई है और वो अचंभित हो गई हैं, हैरान हो गई हैं। यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, कंजंक्शन एंड रिपीट हो रहा है। सेकेंड लाइन की स्टार्टिंग में एंड है और थर्ड लाइन की शुरुआत भी एंड से हो रही है। इस तरह के रिपीटिशन ऑफ कनेक्टिंग कंजंक्शन को पॉलीसिंडेटन कहा जाता है। ये भी एक फिगर ऑफ स्पीच है। इसका इस्तेमाल बातों पे जोर देने के लिए किया जाता है। In fiery ringlets from their sleep, अपने नींद से जाग के समंदर की लहरें चमकदार दायरा, चमकदार चक्र की शक्ल में उछल रही हैं। पीले चांद की रोशनी में समंदर की लहरें आग जैसी चमकती हुई गोल चक्र की शक्ल में उछल रही हैं। इस लाइन में पोएट ने पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल किया है। ये भी एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें नॉन ह्यूमन बीइंग को एक ह्यूमन बीइंग की तरह पेश किया जाता है। समंदर की लहरों के लिए स्लीप वर्ड का यूज़ किया गया है। समंदर की लहरें सोती नहीं हैं। As I gain the cove with pushing prow, उसके बाद स्पीकर कह रहा है कि मैं अपनी नाव चला के खाड़ी के पास, खलीज के पास पहुंचता हूँ। नाव के अगले हिस्से को प्रो कहा जाता है। स्पीकर बता रहा है कि वो अपनी नाव चला के समंदर का सफ़र करने के बाद खाड़ी के पास पहुंचता है, यानी समंदर के किनारे पहुंचता है। पुशिंग और प्रो में भी एलिटरेशन फिगर ऑफ स्पीच का यूज़ किया गया है, that is repetition of same sound in a group of words. And quench its speed in the slushy sand, और दलदली रेत में यानी समंदर के किनारे पे अपनी बोट को ला करके रोक देता है। स्लशी और सैंड में भी एलिटरेशन का इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पे फर्स्ट स्टेंजा कंप्लीट हो गया। देखिए फुल स्टॉप दिया हुआ है।
पोएम का सेकंड स्टेंजा पढ़ते हैं। Then a mile of warm sea scented beach. अब स्पीकर सफ़र के अगले हिस्से को बता रहा है। अब वो अपनी मंजिल तक पहुँचने के लिए एक मील गर्म समुद्री खुशबू वाले बीच से होकर के गुजरता है। Three fields to cross till a farm appears. उसके बाद एक फार्म हाउस पे पहुँचने के लिए वो तीन मैदानों को पार करता है। फर्स्ट स्टेंजा में स्पीकर ने बताया कि वो रात में सफ़र कर रहा है, चारों तरफ अंधेरा है, चाँद की रोशनी के अलावा आसपास कोई रोशनी नहीं है। सेकेंड स्टेंजा में स्पीकर कह रहा है कि समंदर का सफ़र करने के बाद उसे रेतीले साहिल पे एक मील पैदल चलना है और उसके बाद अपनी मंजिल तक पहुँचने के लिए उसे तीन मैदानों को पार करना है। इससे स्पीकर अपने सफ़र की मुश्किलों को बताना चाह रहा है और वो ये जाहिर करना चाह रहा है कि उसकी मंजिल उसके लिए कितना इम्पोर्टेंट है, जिसके लिए वो इतना कठिन, इतना मुश्किल सफ़र तय कर रहा है। A tap at the pane, the quick sharp scratch. लंबे सफ़र के बाद स्पीकर अपनी मंजिल पे पहुँचता है। फार्म हाउस पे पहुँच के वो खिड़की के शीशे पे खटखटाता है। उसके बाद उसे माचिस जलने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। And blue spurt of a lighted match, और माचिस की ब्लू रोशनी दिखाई देती है। बिलवेड ने अपने लवर का वेलकम करने के लिए माचिस जलाया। यहाँ पे लाइटेड मैच का यूज़ लव और रोमांस का सिंबल है। And a voice less loud through its joys and fears. और एक आवाज़ सुनाई देती है। ये आवाज़ मोस्ट प्रोबेबली स्पीकर के बिलवेड की है। उस आवाज़ में खुशी भी है और डर भी है। खुशी इस बात की कि दोनों लवर्स एक दूसरे से मिल रहे हैं और डर इस बात का कि कहीं कोई देख न ले, कहीं किसी को इस खुफिया मुलाकात के बारे में पता न चल जाए। ब्राउनिंग ने यहाँ भी पॉलीसिंडेटन फिगर ऑफ स्पीच का यूज़ किया है। And blue spurt of a lighted match and a voice less loud through its joys and fears. Conjunction and को बार बार रिपीट किया जा रहा है। Than the two hearts beating each to each, यानी बिलवेड की आवाज़ दोनों के दिलों की धड़कनों से आहिस्ता सुनाई दे रही थी। खुशी, एक्साइटमेंट और डर की वजह से दोनों के दिल बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़क रहे थे। उनके दिलों के धड़कने की आवाज़ बिलवेड की आवाज़ से तेज़ थी। तो आइए दोस्तों, अब हम लोग इस पोएम का थीम जान लेते हैं। इस पोएम के कई थीम्स हैं। सबसे मेन थीम है लव एंड पैशन। लवर अपनी बिलवेड से मिलने के लिए पूरे पैशन से रात का एक जोखिम भरा सफ़र पे निकलता है और एक लंबा और कठिन सफ़र करने के बाद वो आखिरकार अपनी बिलवेड के पास पहुँच जाता है।
आप लोगों को वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस पोएम का क्वेश्चन आंसर मैं बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। बहुत जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।